एलो एंबरिवन, आज की ओनलाइन क्लास में हम सीखने वाले ब्यूटिफुल क्रिस्मिस कार्ड जो क्रिस्मिस स्पेशल हमारे लिए हैं तो लिए जैसे कि आपको पताईए कल क्रिस्मिस है तो हम एक इमिटेशन कार्ड अपने फ्रेंट्स को सेंड कर सकते हैं तो चलिए अब हमें इस पर क्या करना है डियर, एक वाइट स्ट्िप से, सिपोज हमारे पास यह वाइट कटिंग है, tout हम इस तरह से मार्जन, यह इक्वल मार्जन है, तो हम यहा से इसका कट आउट निकाल सकते हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे पैंसिल की हैल्प से यहां पर ड्रो कर लेंगे तो यहां से हम थोड़ा सा डीप शेप में इस तरह से शेप में ड्रो करके और यहां से कट कर लेते हैं तो यह हमारा कट हूँ गया अब देखेए यहां पर इस तरह से पेस्ट कर रहा है इसके साथ एक और सिंपल हम कटिंग लेते हैं जो हमें सीधी चाहिए तो हम यही से कट कर लेते हमें यह वाली شेप चाहिए इसका हाफ मिंस तो यह कटिंग हम निकाल लेते हैं डियर आपको मेरा क्राफ्क पसंद आता है तो प्लीज लाइक अन शियर जरूर कीजिए अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको डेलि new notification मिलती रहे तो देखे ही हमें पूरे equal चाहिए तो हमारा ये equal है थेन इस ता इसे हमें equal चाहिए अब हमें dear एक और नीचे के लिए भी चाहिये तो हम यहीं से निकाल लेंगे क्योंकि हमें यहीं से मिल जाएगी इसकी sheet तो इसी में से हम एक और निकाल लेते हैं तो उसमें भी हम pencil की help से simply ऐसे ही draw करते हैं और हमें ये हलका cut की shape चाहिए वही shape है हमारे पास तो हमें वही cut out निकालना है तो ये देखें ये हमारा निकल चुका है और ये हमें यहाँ पर इस तरह से paste करना है तो चलिए अब paste करते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना है हम favicol की help से इसको paste कर देते हैं तो हमें यहाँ पर use करना है favicol then we paste it हम simply इसको इस तरह से paste कर देते हैं then अब जो ये strip है हमारे पास हम उसको भी इस तरह से यहाँ पर paste करेंगे तो इसके center में हमारे पास line आती है इसको हम थोड़ा सा इसके नीचे चुपा देते हैं और यह line हमारी इस तरह से आजाती है ठीक है तो देखे यह paste हो गया अब यहाँ पर भी हम ऐसे ही करते हैं फैविकोल यूज करेंगे और इसको simply हम यहाँ पर paste कर देना है यह देखे done तो यह हमारा paste हो गया है अब डियर हमें क्या करना है हमें एक black strip चाहिए और इसके center में हमें paste करना है तो यह हमने उलड़ी कट की हुई है आप यही margin रखे या इसे कम ज़्यादा भी आप कर सकते तो यह हमें यहाँ पर paste करना है तो इसके लिए भी हम फैविकोल यूज करेंगे और इसको simply यहाँ पर paste कर देंगे तो यह देखे डियर यह हमारा यहाँ पर paste हो गया है अब हम Caesar की help से जो हमारी extra sheet है उसको हम cut कर देते हैं तो यह देखे यह हमारी extra है तो इसको हमने cut कर दिया इस तरह से हमारी यह Santa की belt ready हो जाएगी और हमारे पास डियर एक sparkle sheet है आप उसी sheet का यूज कर सकते हो अगर आपके पास sparkle sheet नहीं है तो आप कोई और भी यूज कर सकते हैं तो यह देखे यह हमने यह sheet लिया है हम यहाँ से थोड़ा सा margin लेकर इसको equal कर लेते हैं तो यह देखे टियर हमारा equal हो गया अब हमें क्या करना है इस तरह से fold करके टियर और यहाँ से हम cut लगा लेते हैं एक cut हम इधर भी लगाते हैं और इसका center वाला part जो उसको cut करके separate कर लेते हैं तो यह हमारी इस shape में आएगी और इसको हम इस तरह से यहाँ पर paste करेंगे तो हम फैविकोल यूज करेंगे तो यह देखे डियर हमने यहाँ पर इसको इस तरह से paste कर दिया है अब इसी में से हम एक और small सा cut निकाल लेते हैं तो यह देखे हमने small cut निकाला है और उसका हमने आगे से corn type में बना दिया है और उसको भी हम फैविकोल की help से यहाँ पर paste कर देते हैं तो यह देखे डियर यह हमारा यहाँ पर paste हो गया जिससे यह हमारी belt look देगा तो यह देखे यह हमारा paste हो गया है डन दियर अब हमें क्या करना है हमने एक bore ready की हुई है आप भी ऐसे ही two cuttings करके bore ready कर सकते हो और इसको हमें क्या करना है यहाँ पर सेंडर में हमें यहाँ paste करना है अब डियर आपके पास एक black हमने जो यहीं से निकाली थी हम उसी की cuttings निकाल लेते हैं तो डियर हमने यह कुछी cuttings black color की cut की है जो हम button में यूज करेंगे तो हम यहाँ पर फैविकोल यूज करने वाले तो हमने इस तरह से लगाया और जहां हमने फैविकोल लगाया यहाँ पर हम इस तरह से यह cuttings जो हमने button टाइप में cut की हूए तो वह हम यहाँ पर paste कर सकते हैं यह देखें तो देखें डियर हमारे सेंटा का card का front page एकनम ready हो चुका है अब इसके अंदर हम अपने friends को जो भी हमें write करना है या कुछ भी हमें invitation देना है वह हम यहाँ पर write कर सकते हैं तो मैं अभी फिलाल के लिए simply merry christmas write कर रही हूँ आप कुछ भी write कर सकते हैं merry christmas to all तो यह हमने write किया it is up to you आप कुछ भी अंदर matter write कर सकते हो और यह हमारे सेंटा का beautiful सा card greetings एकदम ready हो चुका है I hope you like it thank you कर दो